हेलो दोस्तों, sarfraj Techware के यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। मेरा नाम है sarfraj. दोस्तों, आज की इस video में मैं आपको बताने वाला हूं digilocker के बारे में। digilocker kya hai, इसको कैसे इस्तेमाल किया जाता है, इसके क्या-क्या फ़ायदे हैं, जानेंगे सब कुछ इस video में, इसलिए आप इस video में मेरे साथ end तक बने रहिए। दोस्तों, digilocker एक डिजिटल लॉकर है जिसमें कि आप अपने सारे सरकारी डॉक्यूमेंट्स जैसे कि आपका आधार कार्ड, आपका ड्राइविंग लाइसेंस, व्हीकल का इंश्योरेंस, आरसी, आपके बोर्ड एग्जाम के मार्कशीट, पैन कार्ड, ये सब कुछ इशू करके रख सकते हैं। digilocker में इशू किए हुए सारे डॉक्यूमेंट्स की जो मान्यता है वो ओरिजिनल के बराबर होती है। इसको एक एग्जाम्पल से हम लोग समझते हैं। सपोज आप अपनी गाड़ी में कहीं पर जा रहे हैं और कहीं पर ट्रैफिक चेकिंग चल रहा है, वहाँ पर आपके गाड़ी के कागजात को चेक किया जा रहा है। आप अपने कागजात को, गाड़ी के कागजात को या ड्राइविंग लाइसेंस को घर में भूल चुके हैं। इस कंडीशन में अगर आप digilocker में इशू किए हुए आपके गाड़ी के आरसी, इंश्योरेंस या तमाम कागजात जो ज़रूरत पड़ती है, जैसे कि आपका ड्राइविंग लाइसेंस हो गया, ये चीज़ अगर आप digilocker से ही उस ट्रैफिक पुलिस को शो कर देते हैं तो आपको किसी भी तरह का फाइन नहीं लगेगा। तो किस तरीके से digilocker में अकाउंट क्रिएट किया जाता है, किस तरीके से वहां पर डॉक्यूमेंट्स को इशू किया जाता है, चलिए देखते हैं। दोस्तों, digilocker को यूज़ करने के लिए सबसे पहले इसको आपको प्ले स्टोर से डाउनलोड करना होगा। तो आप अपने प्ले स्टोर पे चले जाइए। प्ले स्टोर में जाके आपको यहाँ पर टाइप कर लेना है digilocker। digilocker type करके जैसे ही आप सर्च करेंगे आपके सामने इस तरह का एक एप्लीकेशन आ जाएगा। ये जो एप्लीकेशन है नेशनल ई गवर्नेंस डिवीजन के द्वारा आपको बनाया हुआ मिल जाएगा। इस एप्लीकेशन को आपको अपने स्मार्टफोन में पहले इंस्टॉल कर लेना है। मैंने ऑलरेडी अपने स्मार्टफोन में इस एप्लीकेशन को इंस्टॉल करके रखा हुआ है, इसलिए यहाँ पर ओपन का ऑप्शन आ रहा है। तो मैं यहाँ पर ओपन में टैप करके इसको ओपन कर लेता हूँ। ओपन करने के बाद में आपके सामने इस तरह का इंटरफेस आएगा। जब आप फर्स्ट टाइम इसको ओपन करेंगे तो आपके सामने कुछ डॉक्यूमेंटेशंस आएंगे, आपको उसको नेक्स्ट करते जाना है। नेक्स्ट करने के बाद में आप इस तरह के पेज में आ जाएंगे। ये जो पेज है digilocker का होम पेज है। अब यहाँ पर सबसे पहले आपको digilocker में एक अकाउंट क्रिएट करना होगा। अकाउंट क्रिएट करने के लिए आपको नीचे गेट स्टार्टेड का एक ऑप्शन दिख रहा होगा, इस पे आपको टैप करना है। टैप करने के बाद आपके सामने दो ऑप्शन आ जाएंगे, साइन इन और क्रिएट अकाउंट का। अगर आपने ऑलरेडी अकाउंट क्रिएट करके रखा हुआ है तो आपको साइन इन करना है, या फिर अगर आप पहले नया अकाउंट क्रिएट करना चाहते हैं, आप पहली बार इसको यूज़ कर रहे हैं, तो क्रिएट अकाउंट में आपको टैप करना है। अगर आपने ऑलरेडी अकाउंट क्रिएट करके रखा हुआ है लेकिन आपको याद नहीं कि आपने क्या अकाउंट क्रिएट किया था, आपका यूज़र नेम क्या था, पासवर्ड क्या था, तो आपको चिंता करने की कोई ज़रूरत नहीं है। आप पहले क्रिएट अकाउंट में टैप कर लीजिए।
क्रिएट अकाउंट में जैसे ही आप टैप करेंगे तो यहाँ पर कुछ सेकंड के बाद में आपके सामने एक फॉर्म आ जाएगा। उस फॉर्म को आपको फिलअप करना है। यहाँ पर आपको आपका नाम डालना है जैसे कि आपके आधार कार्ड में लिखा हुआ है। उसके बाद आपको यहाँ पर आपका बर्थ डेट ऑफ बर्थ डालना है जैसे कि आपके आधार कार्ड में लिखा हुआ है। उसके बाद आपको जेंडर सेलेक्ट कर लेना है। जेंडर सेलेक्ट करने के बाद आपको यहाँ वो मोबाइल नंबर डालना है जो मोबाइल नंबर आपका आधार कार्ड से लिंक किया होगा। उसके बाद यहाँ पर आपको एक सिक्स डिजिट का सिक्योरिटी पिन सेटअप करना है। अगर आपका ईमेल एड्रेस है तो आप यहाँ पर ईमेल एड्रेस भी डाल सकते हैं। उसके बाद लास्ट में आपको आधार नंबर डालना है। इतना सब कुछ फिल करने के बाद आपको सबमिट में टैप कर लेना है। सभी डिटेल्स को डालने के बाद में यहाँ पर आपको सबमिट में टैप करके इसको सबमिट कर लेना है। जैसे ही आप सबमिट करेंगे तो अगर आपने पहले से ही इसमें digilocker में अकाउंट क्लियर क्रिएट करके रखा हुआ है तो आपको नीचे में एक मैसेज मिल जाएगा, this Aadhaar is already registered with DigiLocker, you can sign in to your account using your credentials. ठीक है, जब ये मैसेज आपको मिल जाए तो आप ये समझ जाइए कि आपने ऑलरेडी इसमें अकाउंट क्रिएट करके रखा हुआ है। अगर ये मैसेज आपको नहीं मिलता है तो आपका नया अकाउंट क्रिएट हो जाएगा। तो अब मेरा अकाउंट तो यहाँ पर ऑलरेडी क्रिएट करके रखा हुआ है, तो मैं क्या करूँगा, यहाँ से मैं बैक चला जाता हूँ। बैक जाने के बाद मैं साइन इन में टैप करूँगा। साइन इन में टैप करने के बाद यहाँ पर आपको आपका आधार नंबर, देखिए आपको ऊपर में पहले दो ऑप्शन मिल जाएगा, मोबाइल आधार और दूसरा है यूज़र नेम। तो अगर आप यूज़र नेम में करते हैं तो आपको यूज़र नेम डाल के यहाँ पर लॉगिन करना रहेगा, लेकिन अगर आपको याद ही नहीं है कि आपने कोई अकाउंट क्रिएट किया था तो आपको यूज़र नेम भी याद नहीं होगा। इसलिए बेहतर होगा कि आप मोबाइल नंबर और आधार वाले ऑप्शन को चूज़ करें। यहाँ पर आप अपना मोबाइल नंबर या फिर आधार कार्ड का नंबर डाल दीजिए। मोबाइल नंबर आपको वो डालना है जो आपने आपके आधार कार्ड पे रजिस्टर करके रखा हुआ है। तो मैं यहाँ पर पहले आ, अपना आधार नंबर या मोबाइल नंबर डाल लेता हूँ। फिर आपको सिक्स डिजिट का पिन चूज़ करना है, जो भी पिन आपने डाला था, ठीक है, वो आपको डालना है और साइन इन करना है। इन केस अगर आपको पिन याद नहीं है तो आपको क्या करना है, आपको फॉरगॉट सिक्योरिटी पिन में टैप करना है। तो मैं यहाँ पर ये मान के चलता हूँ कि मेरा पिन आ, मैंने ऑलरेडी अकाउंट क्रिएट करके रखा हुआ था, पर मुझे याद नहीं है कि मैंने क्या यूज़र नेम डाला था या फिर वहाँ पर कौन सा पिन डाला था। तो मैं यहाँ पर फॉरगॉट सिक्योरिटी पिन में टैप कर लेता हूँ। फॉरगॉट सिक्योरिटी पिन में टैप करने के बाद यहाँ पर आपसे आधार नंबर पूछा जाएगा या फिर आपका मोबाइल नंबर। तो यहाँ पर आपको आधार नंबर डालना है और आपका डेट ऑफ बर्थ डालना है और उसके बाद नेक्स्ट में आपको टैप करना है। आधार नंबर या मोबाइल नंबर डालने के बाद यहाँ पर मैं अपना डेट ऑफ बर्थ डाल देता हूँ और उसके बाद नेक्स्ट में टैप कर लेता हूँ। जैसे ही आप नेक्स्ट में टैप करेंगे आपके उस मोबाइल नंबर पे एक ओटीपी आ जाएगा जो मोबाइल नंबर आपके आधार कार्ड से लिंक है। अब उस ओटीपी को मैं यहाँ पर पहले फीड कर लेता हूँ। ओटीपी को डालने के बाद आपको यहाँ पर वेरीफाई पे टैप करना है।
अब आपके सामने सेट सिक्योरिटी पिन का ऑप्शन आ जाएगा। यहाँ से आप एक नया पिन को चूज़ कर सकते हैं। कोई भी छः डिजिट का आपको यहाँ पर एक पिन चूज़ कर लेना है और सबमिट में टैप कर लेना है। टैप करने के बाद आपके सामने एक मैसेज आ जाएगा, you have successfully set your security pin. इसके बाद आप digilocker में साइन इन हो जाएंगे। साइन इन करने के लिए हमेशा आपको याद रखना है कि आपका आधार कार्ड का नंबर या फिर वो मोबाइल नंबर जो आपके आधार कार्ड से लिंक है वो नंबर आपको डालना है और आपका जो सिक्स डिजिट का पिन है वो पिन डालना है। पिन डालने के बाद आपका जो digilocker का अकाउंट है वो एक्टिव हो जाएगा। digilocker में अकाउंट क्रिएट कर लेने के बाद में आप यहाँ पर अपने सारे सरकारी दस्तावेज, सरकारी डॉक्यूमेंट्स को इशू करके रख सकते हैं, जिनकी मान्यता ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स के बराबर की होती है। तो डॉक्यूमेंट्स को इशू करने के लिए आप देखिए यहाँ पर नीचे में आपको कुछ ऑप्शंस दिख रहे हैं। पहला है होम, दूसरा है सर्च, तीसरा है इशूड, चौथा है मेनू। तो इनमें से जो सेकंड ऑप्शन है सर्च, यहाँ पर टैप करके आप सर्च करके अपने डॉक्यूमेंट्स को इशू कर सकते हैं, या फिर आप इस होम पेज में रह के ही यहाँ पर आपको ऑप्शंस दिख जाएंगे बहुत सारे। आपको देखो पहला ऑप्शन दिख रहा है आधार कार्ड, दूसरा ऑप्शन दिख रहा है पैन कार्ड, तीसरा ऑप्शन दिख रहा है कोविड वैक्सीन सर्टिफिकेट। अगर आप इसको लेफ्ट साइड स्क्रॉल करोगे तो टेंथ का मार्कशीट, ट्वेल्थ का मार्कशीट, driving licence, ठीक है, उसके बाद व्हीकल का registration, ration card, caste certificate और इसके अलावा भी और भी बहुत सारे ऑप्शंस है। अगर आप एक्सप्लोर मोर में टैप करेंगे तो आपको वो ऑप्शंस भी दिखाई देगा। तो मैं यहाँ पर फिलहाल होम में टैप कर लेता हूँ और सपोज अब अगर आपको आपका आधार कार्ड इसमें इशू करके रखना है तो यहाँ पर आप ऑप्शन देख रहे हो आधार कार्ड का, इसमें आपको टैप कर लेना है। टैप करने के बाद आपको एक ऑप्शन दिख जाएगा unique identification authority of India का, इसमें आपको टैप करना है। टैप करने के बाद आपको यहाँ पर अग्री करना पड़ेगा। ये जो आ, मैसेज दिख रहा है आप इस मैसेज को चाहो तो पढ़ सकते हो। पढ़ने के बाद आप I agree में टैप कर दीजिए। टैप करने के बाद वो मोबाइल नंबर जो आपके आधार कार्ड से लिंक है उसमें एक ओटीपी आएगा। इस ओटीपी को आपको यहाँ पर डाल देना है। ओटीपी डालने के बाद आपको सबमिट में टैप कर लेना है। सबमिट में टैप करते ही आपके पास नीचे ऑप्शन आ जाता है कि मैसेज आ जाता है कि आपका आधार कार्ड जो है अब digilocker में रजिस्टर्ड हो चुका है या फिर इशू हो चुका है। अब इस रजिस्टर्ड डॉक्यूमेंट को या इशूड डॉक्यूमेंट को अगर आपको देखना हो तो आप नीचे देख सकते हो होम के बाद सर्च और सर्च के बाद इशूड का ऑप्शन दिया हुआ है। मैं डायरेक्टली इशूड में पहुंच चुका हूं। यहां से मैं आपको दिखा देता हूं। हम लोग पहले होम पेज में थे, उसके बाद आप देखिए यहां पर तीसरा ऑप्शन इशूड का है। जैसे ही आप इशूड में टैप करेंगे तो यहाँ पर आपको वो सारे डॉक्यूमेंट्स दिख जाएंगे जो आपने digilocker में इशू करके रखा हुआ है। अब इस आधार कार्ड को अगर आप देखना चाहो तो इस आधार कार्ड में आपको टैप करना है, आपका आधार कार्ड आपके सामने आ जाएगा। अगर आप इस आधार कार्ड को डाउनलोड करके रखना चाहते हैं तो इसके बाजू में आप देख सकते हैं तीन डॉट का एक आइकॉन बना हुआ है, इसमें आपको टैप करना है। टैप करने के बाद आपके सामने बहुत सारे ऑप्शन आ जाते हैं। आप इसको पीडीएफ के फॉर्म में देख सकते हो, व्यू कर सकते हो, शेयर कर सकते हो, रिफ्रेश कर सकते हो। रिफ्रेश आपको तब करना है जब आप कोई नया डॉक्यूमेंट्स फिर से इशू करते हैं। digilocker में पैन कार्ड को इशू करने के लिए आप यहाँ पर सर्च के ऑप्शन में चले जाइए।
सर्च में आने के बाद आपको यहाँ पर लेफ्ट स्क्रॉल करना है। यहाँ पर आपको ऑप्शन मिल जाएगा पैन कार्ड का। इस पैन कार्ड के ऑप्शन में आपको टैप कर लेना है। टैप करते ही आपके सामने ऑप्शन आ जाएगा इनकम टैक्स डिपार्टमेंट का। इसको आपको टैप करना है। टैप करने के बाद यहाँ पर आपका नाम, डेट ऑफ बर्थ और आपका जेंडर पहले से आ जाएगा, जैसा कि आपके आधार कार्ड में होगा। उसके बाद आपको यहाँ पर आपका पैन कार्ड नंबर डालना है और जैसा नाम आपके पैन कार्ड में लिखा हुआ है वो नाम आपको यहाँ पर टाइप करना है। डिटेल्स फिल करने के बाद आपको गेट डॉक्यूमेंट में टैप कर लेना है। जो भी डॉक्यूमेंट आपने इशू किया है वो आपको इशूड के फोल्डर में दिखाई देगा। तो नीचे में आप देख सकते हैं होम, सर्च और इशू लिखा हुआ है, तो इशूड में आपको टैप कर लेना है। यहाँ पर अगर आपको जो डॉक्यूमेंट आपने यहाँ पर अभी इशू किया है अगर वो दिखाई नहीं दे रहा है तो आपको इसको रिफ्रेश करना होगा। रिफ्रेश करने के लिए यहाँ पर जो भी डॉक्यूमेंट्स आपको दिख रहे हैं उसमें आपके साइड में जो तीन डॉट का आइकॉन है इसमें आपको टैप करना है। टैप करने के बाद रिफ्रेश के ऑप्शन में आपको टैप कर लेना है। रिफ्रेश में जैसे ही आप टैप करेंगे आपके सामने एक मैसेज आ जाएगा, इसमें आपको I agree में टैप करना है। टैप करने के बाद में आपके स्मार्टफोन में एक ओटीपी आएगा, उस ओटीपी को आपको यहाँ पर डाल देना है। ओटीपी डाल के आपको यहाँ पर सबमिट में टैप कर लेना है। सबमिट में टैप करते ही जो इशूड वाला फोल्डर है वो यहाँ पर रिफ्रेश हो जाएगा और जो भी डॉक्यूमेंट्स आपने अभी इशू किया है वो आपको यहाँ पर शो करने लगेगा। जैसे कि मैंने अभी यहाँ पर पैन कार्ड को अपलोड किया था, वो पैन कार्ड मेरे को यहाँ पर शो कर रहा है। अब इस पैन कार्ड को आपको यहाँ पर डिलीट करना है तो आप डिलीट कर सकते हो। कोई भी डॉक्यूमेंट अगर आपको यहाँ से डिलीट करना है तो आप उसको ईजिली डिलीट कर सकते हो। यहाँ पर जो साइड में तीन डॉट का आइकॉन दिख रहा है इसमें आपको टैप करना है। टैप करने के बाद आपको नीचे से सेकेंड ऑप्शन डिलीट का मिल रहा है। जैसे ही आप इसमें टैप करेंगे यहाँ पर आपको डिलीट का ऑप्शन मिलेगा, इसको आपको डिलीट कर देना है तो आपका जो भी डॉक्यूमेंट होगा वो यहाँ से डिलीट हो जाएगा। इसी तरीके से अगर आपको यहाँ से कोई दूसरा डॉक्यूमेंट इशू करके रखना है तो आप यहाँ पर सर्च में टैप करके यहाँ से जो भी डॉक्यूमेंट आपको इशू करना है उसमें टैप करके आप उसका डिटेल फिल करके उसको इशू करके रख सकते हैं। दोस्तों आई होप आज का ये video आपको ज़रूर पसंद आया होगा। अगर आपको video अच्छा लगा हो तो इसको लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा और अगर आप हमारे चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा।